दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टेक्निकल दिलसाद में इस वीडियो में आपको बताऊंगा यूस मेसिंजर टू कीप चैटिंग की प्रोब्लम क्यों आती है जैसे कि आप देख रहे हैं अगर ये प्रोब्लम आपके पास आ रहा है तो ये प्रोब्लम क्यों आ रहा है और कैसे आप इस वीडियो में बताने वाला हूँ और इस वीडियो में आपको इस problem का proper solution मिलने वाला है बस आपको इस वीडियो को last तक ध्यान से देखना है और कहीं से भी skip नहीं करना है और अगर आपने भी तक इस वीडियो को like नहीं किया है तो like भी जरूर कर देना चैनल पर अगर आप नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना तो जल्दी से वीडियो को start कर लेते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बता दू यह जो problem है आपको क्यों आती है अगर आप अपने facebook app में किसी को chat करने का परियास करते हैं तो facebook app में अगर messenger app नहीं होता है तो यह problem आपको आ सकती है जैसे के अगर आप यहाँ पर किसी भी browser में अपना facebook open करते हैं जैसे के मैं chrome browser में अपना facebook open कर रखा है जैसे के मैं फिर से आपको सुरू से open करके दिखा देता हूँ chrome browser में मैं यहाँ पर search करता हूँ facebook जैसे ही मैंने facebook search किया तो यहाँ पर हमारे सामने Facebook side आ चुकी है मैं यहाँ पर कुछ समय के लिए hold करने के बाद open in new tab पर टच करने के बाद browser में ही Facebook app open कर लिया है अब हमारा जो Facebook app है वो browser में ही open हो चुका है मैं अगर यहाँ पर message के icon पर टच करता हूँ तो हमारे सामने यह error आ रहा है use messenger to keep chatting chat on browser are not available अब यहाँ पर इस problem का solution क्या है इस problem के कई सारे solution है और एक नहीं अनेक तरीकों से यह problem ठीक हो जाती है पहले हम समझ लेते हैं हमें problem क्या है जैसे कि हमने अपने browser में Facebook app open कर लिया है अब हम Facebook app में chat करना चाहते है तो हम अपने browser में अगर chat करना चाहते है तो हम chat नहीं कर पाते है हमारे सामने error आ जाता है use messenger to keep chatting chat on browser are not available अगर यह error आता है तो हम यहाँ पर go to messenger पर touch करने के बाद messenger को download करने का परियास करते हैं अब ऐसे में अगर हम go to messenger पर touch करते है तो हमारे सामने कुछ इस तरह का error आ जाता है इससे आगे नहीं बढ़ता है चाहे हम कितना भी wait करें यहाँ से आगे नहीं बढ़ता है तो इस problem का हमें solution लिकालने के लिए करना क्या होता है सबसे पहले तो हमें फेस्बुक मेसिंजर एप डाउनलोड करना होता है हम यहाँ पर play store में आने के बाद फेस्बुक मेसिंजर एप डाउनलोड करेंगे मेसिंजर एप को डाउनलोड करने के बाद हम यहाँ पर मेसिंजर एप को ओपन करेंगे हम go to messenger पर टच करने के बाद messenger एप में चैट कर सकते हैं लेकिन अगर आप messenger एप में नहीं चैट करना चाहते आप messenger एप को डाउनलोड नहीं करना चाहते तो इसका एक और solution है उसके लिए आप यहाँ पर facebook एप को अपने phone में इस्टॉल कर सकते हैं Facebook App में भी आप किसी से भी चैट कर सकते हैं, जैसे कि हमने याँ पर Facebook App ओपन किया और यहाँ पर Messenger पर अगर हमने टच किया तो यहाँ पर हम Facebook App के अंदर ही चैट कर सकते हैं, हमें अलग से Messenger App को डाउनलोड करने की जुरवत नहीं है, और अगर आप Facebook App को अपने फोन में श्टोल कर सकते हैं जैसे कि मैंने हाँ पर अभी आपको Facebook एप में दिखाया आप Facebook एप से चैट कर सकते हैं लेकिन अभी हाँ पर हमारे फॉन में messenger install है इसलिए हाँ पर messenger पर टच करने के बाद messenger में हम redirect हो रहे हैं हमारी जो chat है वो messenger से हो रही है लेकिन मैं हाँ पर messenger को एक बार stop करके देख लेता हूँ मैं हाँ पर messenger पर कुछ समय के लिए hold करता हूँ एप info पर टच करता हूँ और यहाँ पर हम four stop पर टच करते हैं अब हमारा messenger एप बंद हो चुका है हम दोबारा अभी हाँ पर facebook एप में चैट पर open करते हैं तो अभी भी हाँ पर messenger में ही redirect हो रहा है इसलिए मैं हाँ पर अब की बार messenger को अंस्टोल कर देता हूँ ताकि आप ठीक से समझ पाएं messenger एप के बिना भी facebook एप में अब चैट हो जाती है पहले नहीं होती थी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने messenger एप को अंस्टोल कर दिया है और अब मैं हाँ पर facebook एप को इस्टोल कर सकते हैं facebook light application को भी आप इस्टोल कर सकते हैं लेकिन वीडियो के लास्ट में मैं आपको सबसे गजब तरीका बता रहा हूँ जिसके दौरा आपको किसी भी application को अपने phone में इस्टोल करने की जुरुत नहीं है आप इसी browser में किसी भी व्यक्ति से चैट कर सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या होता है जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं हमें यहाँ पर problem आ रही है मैं यहाँ पर messenger पर touch करता हूँ तो हम message नहीं कर पा रहे हैं हमें यहाँ पर messenger app install करने के लिए बोला जा रहा है लेकिन हम messenger app को install नहीं करना चाहते तो आपको क्य करना है उसके लिए आप यहाँ पर गो टू मेसेंजर पर टच करेंगे अब यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है इससे आगे यहाँ पर नहीं बढ़ रहा है इसमें आपको एक ट्रिक लगानी पड़ती है थोड़ा सा दिमाग का उपयोग करना पह रही है लेकिन हमने यहाँ पर जो ठ्री डॉट पर टच करने के बाद डेक्स्टॉप मोड में किया इससे हमारा काम आसान हो जाएगा अब की बार मैं दोबारा यहाँ पर गो टू मेसेंजर पर टच करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डेक्स्टॉप साइड पर क किसी भी व्यक्ति को message बेज सकते हैं हमें अलग से messenger application install करने की जड़रत नहीं है facebook app install करने की जड़रत नहीं है facebook light application install करने की जड़रत नहीं है जैसे कि मैं अपना एक account open करता हूँ और यहां पर आप देख सकते हैं अब हम यहां पर आसानी से chat कर सकते हैं मैं आपर हाए लिखा और मैं हाए लिखा और मैं पर wida? Let me, ऑगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को like जरूर किजिएगा मैं मिलता हूँ आप से अगली इसी तरह की knowledgeable और interesting वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखेगा और हमयाव यह वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से सुक्रिया